कोरियन बार्षा परिछा का लागी आबेदन बुजाउना यू बाहरू को भीड लागे को छा मुलुक बित्र बेरोजगारी को अवस्ता कती दर लाग दो छा बनने तथे यो लाइन ले देखाउं छा बैदेशिक रोजगार बिभाग को EPS कोरिया साखाले नवों कोरियन बार्षा परिछा का लागी बिहीबार आबेदन खुलाएको मा आबेदन का लागी सुल्क बुजाउना यू बाहरू को लाइन लागे को हो EPS कोरिया साखाले ग्लोबल आयामी बैंकलाई मात्र सुल्क तिरने अनुवति दिये का कारण बासा परिछा मा सौबागी होना इच्छुक यू बाहरूले गंटाउं सम्मा लाइन बसनु परेको हो बैंकले बिहिवार दस पजे देखी सुल्क लिना शुरू गरेको मा यूबाहरूले अगिलो दिन बेलुका देखीने लाइन मा बसे को बताया काशन। पासा परिछा मा सौबागी होना का लागी परिछा सुल्क चौविस अमेरिकी डलर तोकिये को छा। एकता युटा मात्र बैंक मा सुल्क बुजाओने बेवस्था, तेसमा पनी युटे आबेदक संग सुल्क लिना 20 मिनेट लगाईये पसी यूबाहरूले आक्रोश पोखे काशन। युबाहरू आक्रोशी तोंदा गलोबल आयमे बैंका कतिपई साखा को अबस्था तना पूर्ण बने कोछा। यो योड़ा नेपाल सरकारले यो सबाई बैंक मा के गलोबल आयमे मातर नवर सबाई बैंक मा बहुचर पोईसा भुजाओनी सिस्टम मातरे लागो गर देगो भावन देरेई साख उन्तियों आमी लाई आमी जो राती बेलका वाड़ा चाई लाइन कुरेर अईले शन युबाहरूले मुलुक वित्र रोजगारी का अवसर नवयको रा अवसर पाई पनी पारिस्ट्रमेक निक्कई कमपाईनी गरेका कारण कुरिया जाना चाहेको बताया काशन कुरिया ले दोस बरस अगाड़ी देखी बाषा परिच्या लीन थालेको मा बाषा परिच्या पास करेरा आलचम्मा पचास जार नेपाली कामदार रोजगारी का लागी कुरिया पुगेका चान कुरिया ले एस पटक उत्पादन मुलक छेत्र तर्फ चार हजार आड़ से रा क्रिशी तथा पशुपालन तर्फ दुई हजार तीन से गरी सात हजार एक से कामदार माग गरेको सा आगा में जेट 27 रा 27 गरत्ते संचालन हुने नवबाउं कोरियान भाषा परिश्यामा शोहवागी हुना का लागी आबेदन भरने म्याद 24 गरत्ते सम्मा तू किये को सा कैमेरा पर्षन नविन राना का साथ तेजना पंडित को रिपोर्ट